नमस्कार दोस्तों आपका अपने यूटूब चैनल पर स्वागत है अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो हमारे इस चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाला सभी नोटिफिकर्सन आपको मिलता रहे दोस्तों आप सभी केले खाने के फाइदे वर केले से सम्मंदित बहुत सारे वीडियो देखे होंगे लेकिन दोस्तों क्या आप केले के छिलके के फायदे के बारे में जानते हैं जिस प्रकार केला खाने से स्वास्त के लिए अनेक फायदे होते हैं उसी प्रकार केले के छिलके के भी बहुत ही अद्वुत फायदे हैं दोस्तों आईए हम आपको बताते हैं केले के छिलके के गजब के फायदे के बारे में जिसे आप अभी तक सायद ही जानते होंगे नमबर वन केले के छिलके में विटामिन A की मात्रा पाय जाती है जो इम्मिनुटी को मजबूत कर इनफिक्शन से लड़ने में मदद करता है नमबर टू केले के छिलके में लोटीन होता है जो आँखों में मोतियाविंद होने से रोपता है नमबर त्री केले के छिलके में एंटी आक्सिडेंट होने के साथ साथ विटामिन B वखास तोर से विटामिन B6 की मात्रा होती है नमबर फोर इसमें गुलने वाले और न गुलने वाले फाइबर होते हैं जो पाचन क्रिया के कारे को धीरे कर सरीर से कोलिस्ट्राल को कम करते हैं नमबर फाइब केले का छिलका खाने में से आप सरीर के लिए जरूरी पोटेसियम और मैगनेसियम पा सकते हैं जो ब्लड प्रेसर को बनाए रखने में मदद करता है नमबर शिक्स दोस्तों हम आपको बता दें कि कई अध्यनों में यह माना गया है कि केले के छिलके में सेरो टोनी नाम का पदार्थ पाया जाता है जो डिप्रेशन पर काबू रखकर आपको खुश रखता है इसके अलावा इसमें डोपामाइन होता है जो दिल की धड़कन वह इसको नियंतर करने में वह गुर्दों में खून का प्रवाह बनाए रखता है दोस्तों हमें इस बात पर भी ध्यान देना चाहिए कि केले का छिलका आपको कैसा लेना चाहिए यह पका हुआ होना चाहिए या कच्चे केले का छिलके का इस्तिमाल करना चाहिए दोस्तों जापाने साइन्टिफिक रिसर्च के मुताबिक पीले छिलके में एंटी कैंसर गुड़ होते हैं जो वाइट बलड सेल्स को उत्पन करने में मदद करते हैं अगर आप अपने आहार में केले का हरा छिलका सामिल करते हैं तो इसे मुलायम करने के लिए 10 मिनट तक बॉयल करें फिर इसके बाद इसका इस्तिमाल करें नमबर एट दोस्तों एक अध्यन के अनुसार बताया गया है कि हरे छिलके में ट्रिप्टोफन नामक पदार्थ पाया जाता है जो एक तरह का अमिनो एसिड होता है यह रात को अच्छी नेद लाने के लिए भी काफी लाबकारी होता है दोस्तों अभी तक के लिए इतना ही अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि केले के छिलके के इन सभी फायदों को पाने के लिए केले के छिलकों को किस प्रकार प्रियोग में लाया जा सकता है और इसके फायदे को कैसे प्राप्त किया जा सकता है तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर यह बीडियों आपको अच्छा लगा तो हमारे इस बीडियों को लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ सेयर करें और हमारे चैनल को सस्क्राइब करें ताकि आने वाला सभी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे धन्यवाद दोस्तों